नमस्कार मित्रों, और कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप अच्छे से होंगे। मित्रों, मैं आज की इस वीडियो में आपको मीरा Jain kha baba की एक ऐसी चमत्कारी साधना बताने जा रहा हूं जिसे करके आप अपनी समस्त परेशानियों को क्षण मात्र में दूर कर सकते हैं। जो लोग कहते हैं कि हमने इस तंत्र मंत्र की लाइन में सालों साल बर्बाद कर दिए, तमाम गुरु बदल दिए, लेकिन हमें किसी भी सिद्धि और साधना का अनुभव नहीं हुआ, तो मित्रों मैं सौ परसेंट गारंटेड कहता हूँ, मेरे द्वारा बताई गई इस साधना को आप करके देख लो, मात्र तीन दिन के अंदर आपको अनुभव न हो तो मेरे इस चैनल को छोड़ करके आप कभी भी चले जाना। मित्रों, ये बहुत ही चमत्कारी साधना है और इसके कई कई फायदे हैं। अगर आप एक शक्ति की साधना करेंगे तो मित्रों आपको एक शक्ति फ्री में मिलेगी, क्योंकि मित्रों मीरा Jain kha baba ki sadhna करने पर मामा भांजे दोनों की पूजा होती है, उनकी साधना होती है। उत्तर प्रदेश के अंदर jalesar में इनका स्थान है, गांव खेड़ा में इनका स्थान है, उत्तर प्रदेश अमरोहा में इनका स्थान है। अगर आप इनके बारे में नहीं जानते हैं तो आप गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं कि jalesar Jain kha baba की दरगाह, अमरोहा Jain ka vir baba की दरगाह। मित्रों, आप एक बार इस साधना को कर लेते हैं तो मैं गारंटेड बताता हूं, आपकी पुश्तैनी गरीबी मिट जाएगी। आपके घर में चाहे कितनी भी नेगेटिव प्रभाव एनर्जी हो, सारा खत्म हो जाएगा और आपके बारे न्यारे हो जाएंगे। मित्रों, आप मन तन धन से इस साधना को एक बार करके देख लो। अगर आपको इसमें सफलता ना मिले तब मुझे कहना, लेकिन मित्रों मैं बिना गुरु के इस साधना को करने की इजाजत नहीं दूंगा, क्योंकि मित्रों बिना गुरु के कोई भी साधक सिद्धि कर सकता है, साधना कर सकता है। तन मन से अगर वो सेवा करे तो उसके दर्शन भी कर सकता है, लेकिन बिना गुरु के वो उस शक्ति को रोक नहीं सकता और ना ही वो भविष्य में उस शक्ति से कोई काम ले सकता है। क्योंकि जब तक किसी को हम गुरु नहीं बनाएंगे तब तक वो गुरु हमें उस शक्ति को रोकने का तरीका नहीं बताएगा, उससे काम लेने का तरीका नहीं बताएगा, तब तक हम किसी भी शक्ति को नहीं रोक पाएंगे। बिना गुरु के इस साधना को एक बदायूं के व्यक्ति ने किया था जिसका नाम नीरज है, और वो बदायूं के पास कादर चौका रहने वाला है। उसने किसी को गुरु नहीं बनाया था, लेकिन वो हमारे मार्गदर्शन से इस साधना को कर रहा था। मित्रों, उस व्यक्ति को तीसरे दिन ही और मीरा बाबा की छवि नजर आने लगी, उनके दर्शन होने लगे थे। मित्रों, ये बहुत ही चमत्कारी साधना है। अगर वो व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा हो तो भैया जी नीरज, अपना अनुभव हमारे दर्शकों के साथ कमेंट में शेयर जरूर करना।
मित्रों, आप भी इस साधना को करके अपने जीवन की तमाम उलझनें, सभी प्रकार की परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं और आप अपना जीवन निर्भय होकर के जी सकते हैं। तो मित्रों, आप इस साधना को अवश्य करें। वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, इस साधना की सबसे बड़ी खासियत यह है कि आप इस साधना को सात्विक तौर पे भी कर सकते हैं और तामसिक तौर पे भी कर सकते हैं। हमारे उत्तर प्रदेश में लाखों करोड़ों ऐसे भक्त हैं जिनके घर में इन मीरा Jain खां बाबा की पूजा होती है। किसी के यहाँ तामसिक मुर्गा और बकरा की बलि दी जाती है और किन्हीं किन्हीं के घरों में सात्विक तौर पर मीठे पर पूजे जाते हैं। मित्रों, ये मामा भांजे हैं और भांजे की सेवा करने पर मामा अपने आप खुश हो जाता है, ये तो आप भी जानते हो। इसमें सिर्फ Jain खां वीर की पूजा की जाती है, साधना की जाती है और मामा अपने आप ही खुश हो जाते हैं। क्योंकि मित्रों, ये मीरा Jain खां बाबा सौ भूतों के भूत हैं और सौ देवों के देव। अगर सौ लोग आपके सामने बैठे हैं, सौ लोगों पर हर एक व्यक्ति पर मियां खेलेगा, इसकी इतनी बड़ी ताकत है। उस व्यक्ति से पूछेंगे तेरे ऊपर क्या है तो मियां, दूसरे पे पूछेंगे तो क्या मियां। एक साथ मीरा Jain खां बाबा सौ लोगों पर एक साथ खेल सकता है, इतनी बड़ी पावर है। मित्रों, इसके अंटर में बहत्तर हजार पीर पैगंबरों की भीड़ लगी है। तमाम जिन जिन्नात इस बाबा के साथ रहते हैं। ये बाबा जिंदों का जिंद है, देवों का देव है। जो व्यक्ति तन मन से इसकी सेवा कर लेता है उसके जीवन में बारे न्यारे हो जाते हैं, उसकी हर परेशानी क्षण मात्र में दूर हो जाती है। मित्रों, ये मीरा Jain खां बाबा की साधना इकतालीस दिन की साधना है और हमारे यहाँ इसे इकतालीस दिन का चिल्ला बोलते हैं। और जो साधक कहते हैं कि हमने सालों साल बर्बाद कर लिए, तमाम साधनाएं करके देख ली, आज तक हमें किसी शक्ति का अनुभव ही नहीं हुआ। तो मित्रों, मैं उन सभी लोगों से यही कहना चाहूंगा कि आप सालों साल बर्बाद न करके मात्र इकतालीस दिन का समय बर्बाद कर लेना, फिर उसके बाद में खुद अपने जीवन में चमत्कार देख लेना। तो मित्रों, अब ज्यादा देर न करते हुए मैं आपको मीरा Jain खां बाबा की साधना की विधि के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसे आप ध्यान से समझ लें। आप जब भी इस साधना को स्टार्ट करें तो किसी भी बुधवार या शनिवार के दिन से स्टार्ट करें। इसके लिए आप किसी एकांत कमरे का चयन करें जिसके अंदर आपके सिवा कोई और प्रवेश न करे, चाहे आपके घर का व्यक्ति हो चाहे बाहर का व्यक्ति हो। क्योंकि मित्रों, इस साधना में नियम का पक्का होना ही बहुत जरूरी है। और मित्रों, उस दिन आप नहा धो करके फ्रेश हो जाएं और शरीर पर सफेद वस्त्र धारण करें।
और जो आपने रूम चयन किया है उस रूम में एक चौकी स्थापित करें। उस चौकी पर सफ़ेद कपड़ा डालें और बैठने के लिए अगर आपके पास में कुश का आसन है तो वो सबसे अच्छा है, अगर वो नहीं है तो आप सफ़ेद कपड़े का आसन भी बिछा सकते हैं। चौकी पर आप पीला लड्डू यानी बूंदी का लड्डू, लौंग, सुपारी, पान ये रखें और सामने मीरा Jain kha baba की तस्वीर रखें। अगर आपके पास में नहीं है तो आप गूगल पर सर्च करके उसका फोटो भी निकलवा सकते हैं, उसको मड़वा करके आप सामने रख सकते हैं। एक तस्वीर अपने गुरु की सामने रखें चौकी पर ही, और आप दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके या उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके बैठ जाएं। सामने आपको दो बत्ती का एक दीपक सरसों के तेल का जला के रखना है, यानी आपको मिट्टी का दीपक लेना है और दो तरफ उसकी बाती करनी है। एक बाती का मुंह दक्षिण दिशा की तरफ रहना चाहिए और एक बाती का मुंह उत्तर दिशा की तरफ रहना चाहिए, क्योंकि मामा और भांजे दोनों की पूजा होती है। और आप मीरा Jain kha baba को भोग देने के लिए थोड़े से मीठे चावल बनवाएं और मीठे पुए। पहले आप मीठे पुए और चावल से बाबा को भोग लगाएं, फिर उसके बाद वहीं बैठ करके काले हकीकी माला से एक मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र उच्चारण करते समय गलती बिल्कुल ना करें, यानी एक एक शब्द का ध्यान रखें। मंत्र आप सभी नोट कर लें। मंत्र है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, काठ का घोड़ा लोहे की सीन, जिस पर बैठे Jain ka vir, पीला लड्डू लौंग सुपारी, Jain ka vir की चले सवारी, दाएं हाथ तलवार बाएं हाथ संजीर, जिस पर खेले Jain ka vir, पेट में घुसता जाए काट छांट करता जाए, पुरानी चौकी उठाता जाए अपनी चौकी बिठाता जाए, दुहाई अमरोहा खेड़े की, दुहाई उस्ताद कमाल खां सैयद की, आओ Jain ka vir, दुहाई बड़े सरकार की। मित्रों, आप इस मंत्र का काले हकी की माला से 108 बार डेली जाप करें। रात्रि को 9 बजे के बाद इसी विधि विधान से आप मीरा Jain kha baba ki sadhna करें। मित्रों, आपको 3 या 4 दिन के बाद मीरा Jain kha baba का अनुभव आना स्टार्ट हो जाएगा। सफेद कपड़े में कभी घोड़े पर आपको दर्शन देंगे। मित्रों, आपको कुछ डराने और धमकाने की भी कोशिश की जाएगी, क्योंकि मीरा Jain kha baba के साथ जिंद खईसों की फौज भी रहती है, तो वो उनमें से कुछ लोग आपको डराने और धमकाने की कोशिश करेंगे, आपकी साधना को खंडित कराने की कोशिश करेंगे। आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है। जब आपने किसी गुरु को धारण किया है तो पहले किसी गुरु देह रक्षा मंत्र का जाप करके अपने शरीर का बंधन कर लें।
और मित्रों, जब आपकी साधना का इकतालीसवां दिन होगा तो ये बाबा घोड़े पर सवार होकर के आपके सामने उपस्थित हो जाएंगे, जिन्हें कौल करार करके अपने वचनों में बांध सकते हैं, उन्हें अपने वशीभूत करके अपने सभी प्रकार के संकटों से मुक्ति पा सकते हैं। तो मित्रों, ये बहुत ही चमत्कारी बाबा की साधना है। आप इस साधना को करके अपने जीवन में एक नई दिशा पा सकते हैं। तो आप इस साधना को करें और इसका पूरा पूरा लाभ लें। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।